हेलो हाय फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study With Vishal में। तो फ्रेंड्स आज हम hp police 2020 के लिए इंग्लिश का practice set 1 करेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड्स आपको जो अपने मार्क्स जो हैं कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करने हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। और फ्रेंड्स आप जो भी जिसने भी अभी जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो फ्रेंड्स उनसे मेरी बहुत ही विनम्र निवेदन है कि आपको जो है इस जो वीडियो है हमारी उसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि अधिक से अधिक जो है बच्चे हमारे साथ जुड़ सकें। तो फ्रेंड्स चलते हैं वीडियो की तरफ। अपने मार्क्स जो है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा और आप जो है हमारे Whtsapp group में भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ठीक है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें ताकि मैं आपके लिए ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है लाता रहूं। तो फ्रेंड्स हमारा जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स, मैंने 16 क्वेश्चन लिए हुए हैं क्योंकि 16 क्वेश्चन ही आपको जो है hp police constable के एग्जाम में जो है पूछे जाते हैं इंग्लिश सेक्शन के। तो फ्रेंड्स ये मैंने जो है एग्जाम के रेलेवेंट जो है बिल्कुल पेपर जो है बनाया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे दे रखा है choose synonyms for question number 1 to 2, ठीक है। तो फ्रेंड्स अबेंडन का जो, जो सिनोनिम होगा वो क्या होगा, आपके पास चार ऑप्शन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ऑप्शन ए है कंडेंस, फुल, एडवांस और फॉरसेक, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप सोच सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका फॉरसेक जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, डर्थ, ठीक है, डी और, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो सिनोनिम होगा वो क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए है डिसमाउंट और ऑप्शन नंबर बी है डेस्ट्रॉय और ऑप्शन नंबर सी है गिव अप और ऑप्शन नंबर डी है शॉर्टेज, ठीक है। तो फ्रेंड्स डर्थ का, डर्थ का मीनिंग जो होता है वो होता है क्या, अभाव, ठीक है, यानी कि कमी। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शॉर्टेज, ठीक है। और अबेंडन का जो मीनिंग है वो होता है वो त्यागना, ठीक है। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर था वो डी था, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ हमें कंडीशन दी हुई है कि choose antonyms for question number 3 to 4, कि एंटोनम यानी कि उल्टा, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 3 जो है हमारे पास है बैन, ठीक है। बैन का मीनिंग हो गया किसी ची-, किसी भी चीज़ पर जो है रोक लगा देना, ठीक है। तो उसका आप यहाँ पे देख सकते हैं फिनिश, ट्रू, बैंकरप्ट या सैंक्शन, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका आपको क्या करना है, एंटोनम यानी कि उल्टा बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सैंक्शन, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 4 कॉन्फेस, ठीक है फ्रेंड्स। तो कॉन्फेस के लिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कॉन्ट्राडिक्ट, स्कैटर, डिनाई और क्लियर, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो पसंद आ रहा होगा, वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स में एक एक शेयर जो है जरूर करें। जो भी हमारी वीडियो देख रहे हो, जो भी वीडियो देखे वो कम से कम 10 बंदों को जो है वीडियो को जरूर शेयर करें जो भी इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है फ्रेंड्स। तभी मैं अभी जो नेक्स्ट आपके लिए लाइव भी आ सकता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स का जो राइट, अ, क्वेश्चन नंबर 4 है, कॉन्फेस का मीनिंग होता है स्वीकार करना। तो स्वीकार का उल्टा क्या हो जाएगा, अस्वीकार, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन नंबर सी क्या है, डिनाई, ठीक है। तो सी जो है राइट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स जो है वो बेस्ड हैं कलेक्टिव नाउन्स के ऊपर, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव है अ डैश ऑफ कीज, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको जो है यहाँ पे ग्रुप जो है चूज करना होता है कलेक्टिव नाउन्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है फ्लीट, और ऑप्शन नंबर बी है बंच, और ऑप्शन नंबर सी है स्टॉक, और ऑप्शन नंबर डी है वॉली, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B a bunch of keys, ठीक है। अ बंच ऑफ कीज होता है, यहाँ पे आप फ्लीट वगैरह नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। तो ना ही स्टॉक ना ही वॉली, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अ बंच ऑफ कीज, ठीक है। आपको उसको याद रखना है। Next question, question number six, a dash of stairs, ठीक है। तो स्टेयर्स का आपको पता होगा जो पौड़ियाँ होती हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसके लिए ग्रुप के लिए क्या यूज़ होता है, यानी कि क्रम, ठीक है। तो फ्रेंड्स रे नहीं यूज़ होगा, ना ही बैंड होगा, ना ही ग्रुप। इसका तो जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फ्लाइट, ठीक है, यानी कि सीढ़ियों का क्रम, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमें कंडीशन दी है fill in the blanks with stable forms of verb, ठीक है। यहाँ पे हमें जो है वर्ब का यूज़ करना है, जो करेक्ट वर्ब होगी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है five plus five dash ten, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो राइट आंसर है आप जो है सोच सकते हैं क्या होगा, चार ऑप्शन जो है आपके पास हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मिक्स, ठीक है फ्रेंड्स। आपको जो है ईमानदारी बरतनी है, आपको जो है अपने सही मार्क्स जो है कमेंट सेक्शन में बताने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट है ice dash at zero degree Celsius, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो राइट आंसर है वो आप सोच सकते हैं क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मेल्ट्स, ठीक है। तो next question, I dash a motorcycle when the price come down, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जो है अपना आंसर चूज कर सकते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार ऑप्शन में से। तो फ्रेंड्स तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आप फ्रेंड्स वीडियो पॉज भी कर सकते हैं जब मैं क्वेश्चन बोलता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप टाइम ले सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, शेल बाय, ठीक है। Next question, Mother Teresa dash to help the helpless, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जो है चूज कर सकते हैं चार ऑप्शन में से, ठीक है। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A use to, यानी कि Mother Teresa use to help the helpless, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन चल पड़ा, ठीक है। Change active to passive voice, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है शट द डोर, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको जो है अगर ऐसे इस सेंटेंस में जो है ऐसा जो सेंटेंस आता है, ठीक है, शट द डोर, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसको कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपके लिए ऑर्डर होता है या कमांड होती है, ठीक है। तो आपको जो इसको किस तरह से जो है चेंज करना होता है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पे अपना आंसर आपने चूज़ कर लिया होगा, ठीक है। अगर नहीं किया है तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि let the door be shut, ठीक है। तो आपको जो है इस तरह से इसको चेंज करना होता है, ठीक है। यहाँ पे जो है लेट का यूज़ होता है अगर आपको कमांड दी होती है, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number twelve to thirteen are based on one word substitution, ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट लग रहा होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। आपको सिंपली ऐसे बोलना है कि इस क्वेश्चन में डाउट है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है a killer of a king, ठीक है फ्रेंड्स, आपको जो है वन वर्ड यूज़ करना है। तो चार ऑप्शन के आपके पास हैं, पेट्रीसाइड, सॉलिसिटर और रेजिसाइड और वीआई, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रेजिसाइड, ठीक है। रेजिसाइड को जो है a killer of a king, ठीक है, इसके लिए वन वर्ड यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है a dead body of human being, जो है शव जो होता है, ठीक है, तो उसका जो उसके लिए एक वर्ड यूज़ करते हैं हम, तो वो उसका क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कॉर्प्स, ठीक है। और जो कारकेज होता है वो होता है जानवरों का शव, ठीक है, कारकेज यानी कि ऑप्शन नंबर ए। और जो ह्यूमन बीइंग का होता है वो होता है कॉर्प्स, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो जाएगा चूज करेक्ट आइटम्स और फ्रेजेस, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको आइटम्स और फ्रेजेस जो है करेक्ट यूज़ करना है यहाँ पे। तो एट द एलेवेंथ आवर, ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, तो इसको आपको जो है जरूर याद रखना है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, at the last moment, ठीक है, एट द इलेवेंथ आवर इसका हम यूज़ करते हैं एट द लास्ट मोमेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है to work like a dog, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इनको जो है याद ही रखना होता है, ठीक है। तो इनका जो है मीनिंग वगैरह बहुत कम बनता है, तो फ्रेंड्स आपको इनको जरूर जो है माइंड में ही याद रखना पड़ता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, to work very hard, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है aeroplane stored, aeroplanes are stored in dash, ठीक है फ्रेंड्स, जू में रखे जाते हैं, एयरपोर्ट में रखे जाते हैं, डिपॉट में रखे जाते हैं या हैंगर में रखे जाते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हैंगर, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हम जो हमारा प्रैक्टिस सेट था वो कंप्लीट हो चुका है। आप जो हैं आप अपने मार्क्स जो हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिए और वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स में शेयर करें जो भी इस एग्ज़ाम की तैयारी हो, कम से कम दस बंदों को जो है आप जो है ज़रूर शेयर करिए। और हमारे जो फेसबुक पे भी एक पेज है, ठीक है, ग्रुप है, सॉरी ग्रुप है hp police constable 2020 के नाम से, तो फ्रेंड्स आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स Whtsapp group का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद फ्रेंड्स, और नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के लिए रेडी रहिए, ठीक है। धन्यवाद।